सो, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं हम लोग EMS के बारे में और MFAG के बारे में। तो फंक्शन टू कार्गो के पेपर में जो सर्वेयर है वो IMDG code से पूछ ही लेते हैं कि MFAG क्या है, EMS क्या है, यूएन नंबर क्या होता है। तो अगर कोई हमसे पूछता है कि MFAG क्या होता है, तो MFAG का डेफिनेशन होता है medical first aid guide. So MFAG, M for medical, F first aid guide. So MFAG क्या होता है कि जो IMDG code है, तो IMDG code का सप्लीमेंट होता है medical first aid guide. Contain करता है information on medical first aid measure to be provided in the incident cause by the dangerous good listed in the IMDG code. मतलब कि अगर मान लो कि हम लोग अपने जहाज़ पे डेंजरस गुड्स कैरी कर रहे हैं और कोई एक इंसिडेंट हो जाता है, मान लो कि वहाँ स्पिलेज हो गया या वो क्या हो गया कि जो कंटेनर्स है या जो पैकिंग्स है वो डैमेज हो चुका है और किसी तरह का एबनॉर्मेलिटी आ जा रहा है, उसका लैसिंग टूट गया, वो पूरा ही डैमेज हो चुका है, तो उस केस में हम लोग क्या, या जो बोसन गया था राउंड लेने या कोई भी, उनको अगर डैमेज हो गया या बोसन का जो भी बॉडी कांटेक्ट हो जाता है किसी वैसे डेंजरस गुड से, तो उस केस में हम लोग क्या एक्शन लेंगे, वो सारा उसके जो इन्फॉर्मेशन होता है ना, तो वो MFAG में लिखा रहता है कि contain the information on the medical first aid measures. ये ध्यान देना है कि इसमें सिर्फ और सिर्फ MFAG में मेडिकल फर्स्ट एड मेजर्स के लिए ही जो भी इंफॉर्मेशन होता है वो प्रोवाइडेड है। नेक्स्ट पॉइंट बोलता है कि the advice given in the MFAG is for the materials, substance and goods covered in the IMDG code. So MFAG सिर्फ और सिर्फ उन्हीं मटेरियल्स, उन्हीं सब्सटेंस और उसी गुड्स के बारे में आ, उसमें जो भी इंफॉर्मेशन दिया हुआ है वो सारे कि जो कि M I M D G code में कवर होते हैं। It is intended to provide advice within the limit of facilities available at sea. मतलब अपने जहाज़ पे जो जो फैसिलिटीज़ अवेलेबल है उसी के हिसाब से वो लोग क्या करते हैं, उसमें एक उसमें एडवाइजरी, मतलब जो भी एक्शन क्या लेना है, क्या फर्स्ट एड मेजर अप्लाई करेंगे, वो सारा कुछ लिखा रहता है। नेक्स्ट बोलता है for the convenience of the user this guide is divided into three step approach procedure. उसमें जो फर्स्ट स्टेप क्या होता है कि emergency action and diagnosis. Step two बोलता है कि table give brief instruction for special circumstances. और टेबल थ्री जो है वो बोलता है अपेंडिसेस होता है, जो इसमें लिखा रहता है provide a list of medicine और drugs. So three step approach procedure है। फर्स्ट हो गया कि आप इमरजेंसी के समय में क्या एक्शन लोगे या डायग्नोसिस कैसे करेंगे। स्टेप टू होता है कि ब्रीफ इंस्ट्रक्शन क्या है फॉर स्पेशल सर्कमस्टेंसेस।
और स्टेप थ्री में होता है कि जो भी मेडिसिन हो चाहे ड्रग्स हो तो उनका जो ईजिली आप रेफर कर सको कि कौन से पेज पे है और कब, तो वो क्या है अपेंडिसेस में दिया हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट लिखते हैं कि after working up the MFAG table number see the table in MFAG, it will give sign symptom treatments and the other advice as per the effect of good under the table. So अगर जैसे ही हमें MFAG का टेबल नंबर मिल गया तो हम लोग क्या चल रहे हैं उसी टेबल को MFAG के बुक में ओपन कर लेंगे, तो उसमें सब कुछ लिखा रहेगा कि भाई अभी इसका साइन क्या होगा, कि सिम्टम क्या है, उसका ट्रीटमेंट कैसे करना है, और अगर कोई एडवाइस है तो वो क्या है, वो सारा कुछ उसमें रिटर्न में होता है। It suggest treatment in case of skin contact, eye contact, inhalation और इंजेक्शन। बोलता है कि जैसे कि किसी का स्किन कॉन्टैक्ट हो गया, आई कॉन्टैक्ट हो गया, अगर कोई चीज़ है जो इनहेल कर लिया या इंजेक्शन किसी ने लगा लिया, तो the procedure for the treatment is also mention. इन चार केसेस हो चाहे कोई और भी स्पेशल सर्कमस्टेंसेस होता है तो उन सबों के लिए उसमें क्या होता है MFAG में ये सब कुछ लिखे रिटर्न में लिखा हुआ है, जो कि वो सप्लीमेंट है किसका, IMDG code का। अब हम लोग बात करते हैं EMS के बारे में। EMS कहने का क्या मतलब हुआ? EMS का मतलब होता है इमरजेंसी रिस्पॉन्स प्रोसीजर। इमरजेंसी क्या होता है जहाज़ पे, चाहे फायर हो जाए, स्पिलेज हो जाए, तो ये सारे क्या है, इमरजेंसी होते हैं। तो कॉलम 15, तो ये कॉलम 15 किसका बात कर रहा है, IMDG code में अगर जब भी रेफर करेंगे तो देखना है कि IMDG code में कॉलम जो 15 होता है वो EMS ही लिखा हुआ है, emergency response procedure for ships carrying dangerous goods. तो जो भी जहाज़ है अगर डेंजरस गुड्स कैरी कर रहे हैं तो उनके लिए जो हर एक, सपोज करो कि कोई भी एक कार्गो कैरी कर रहा है तो उस कार्गो के लिए इमरजेंसी के केस में क्या रिस्पॉन्स हमें लेना है, उसका जो भी प्रोसीजर्स है वो सारे कॉलम 15 जो कि ये एक EMS code दिया रहेगा और उस कोड को अगर रेफर कर लेते हैं उस पेज पे तो हमें पता चलेगा कि अब क्या एक्शन लेना है। नेक्स्ट है कि EMS guide is provided as supplement to IMDG code. Same MFAG के जैसा ही EMS भी क्या है, वो सप्लीमेंट ही है IMDG code का। ठीक है, अब बोलता है कि provide guidance on the dealing with the fire and spillage. अभी जैसा हम लोग बात कर रहे थे इमरजेंसी जहाज़ पे क्या ही है, फायर है, स्पिलेज हो गया, तो जब भी अगर जहाज़ पे डेंजरस गुड्स के कारण फायर हो, स्पिलेज हो, तो उस केस में क्या होता है कि ये जो EMS है वो हमें रेफर करना होता है कि हम लोग क्या इसमें रिस्पॉन्स प्रोसीजर, क्या-क्या प्रोसीजर हम लोग एक्शन क्या ले सकते हैं। नेक्स्ट बोलता है EMS code are assign to each even number in column 15 of dangerous cargo list in IMDG code. तो EMS code जो क्या है कि हर एक कार्गो के लिए है। कॉलम 15 रेफर करेंगे तो जितने भी कार्गो लिखे हैं IMDG code में, उसका कॉलम 15 में हर एक कार्गो के लिए उसका EMS code लिखा हुआ है।
अभी नेक्स्ट पॉइंट बोलता है EMS में क्या होता है कि टू पार्ट कोड है। अगर फायर होता है तो वो एफ से स्टार्ट होता है, स्पिलेज होता है तो एस से स्टार्ट होता है। और फायर के लिए जो कोड है वो कहाँ से है, एफ ए से लेके एफ जे तक होता है, वो फायर का है। लेकिन स्पिलेज का टोटल है एफ ए से लेकर के एफ जेड तक है। नेक्स्ट पॉइंट बोलता है in any case of fire or spillage on board in which the dangerous goods are involve the emergency response procedure should be as per the EMS guide. यहाँ पे क्या बोल दिया कि EMS गाइड को ही हमें रेफर करना है। कब? जब भी किसी भी डेंजरस गुड्स से अगर स्पिलेज हो जाए या फायर हो जाए। नेक्स्ट पॉइंट बोलता है कि this guide is intended to assist the ship owners, operators and the other parties concerned in the developing emergency response procedure for ship and also to integrate it with the ship contingency plan. तो क्या बोलता है कि अगर जहाज़ के जो कंटीजेंसी प्लान भी है कि अगर इन केस फायर होता है तो उसमें EMS गाइड से जो भी कार्गो हम लोग कैरी कर रहे हैं तो उसी के अकॉर्डिंग में हम लोग इमरजेंसी रिस्पॉन्स, इमरजेंसी के केस में हम लोग रिस्पॉन्स करते हैं कि अगर फायर हो गया तो कैसे करना है, स्पिलेज हो गया तो क्या एक्शन लेना है। तो ये सारे डिटेल EMS में होता है जो कि कॉलम 15 में है।